हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल कुक विद अनीसा में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीसा। आज मैं आपके लिए 20 बहुत ही महत्वपूर्ण किचन टिप्स लेके आई हूं, जो कि इस दिवाली में हमारा काम भी आसान कर देगा और बहुत ही जल्दी, बहुत ही amazing kitchen tips है तो जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। टिप्स नंबर वन है, भिंडी को ज़्यादा समय तक फ्रेश रखने के लिए उस पर थोड़ा सा तेल लगा दें। सरसों का तेल लगाने से भिंडी बहुत दिनों तक ताज़ी बनी रहती है। टिप्स नंबर टू, रायता में जीरा हींग को भूनकर डालने के बजाय जीरा हींग का तड़का लगाएं तो इससे रायता का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। टिप्स नंबर थ्री, पनीर अगर टाइट हो जाए तो उसे 10 मिनट के लिए चुटकी भर नमक मिले हुए गुनगुने पानी में रख दें। इससे पनीर बहुत ही ज़्यादा मुलायम हो जाता है। टिप्स नंबर फोर, अगर लौकी का हलवा बना रहे हैं तो उसमें मलाई डालकर भूनें। इससे हलवे का स्वाद और भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और बहुत ही क्रीमी सा उसका टेक्सचर लगता है। टिप्स नंबर फाइव, खीर बनाने के लिए हमेशा भारी बर्तन का इस्तेमाल करें ताकि दूध ना जले और हमारा खीर बहुत ही स्वादिष्ट बने। टिप्स नंबर सिक्स, फ्रीज में लगे दाग धब्बों को दूर करने के लिए नींबू को काट कर उस पर नमक लगाकर रगड़ें। इससे दाग धब्बे बहुत जल्दी साफ हो जाते हैं। टिप्स नंबर सेवन, बैगन को भूनने से पहले इन पर थोड़े से तेल लगा लें। ऐसा करने से जब हम छिलका निकालते हैं इसका तो वो बहुत ही आसान हो जाता है। टिप्स नंबर एट, सूखी सब्जी में नमक तेज हो जाए तो उसमें थोड़ा सा बेसन मिला दें। इससे जो एक्स्ट्रा नमक है वो सब्जी का कम हो जाता है और सब्जी और टेस्टी हो जाता है। टिप्स नंबर नाइन, सब्जी में नमक और मिर्च ज़्यादा हो जाए तो नींबू का रस डालें। नींबू का रस डालने से तीखापन तो कम होगा ही, साथ ही सब्जी का स्वाद भी और ज़्यादा बढ़ जाता है। टिप्स नंबर टेन, करी पत्ते को धोकर साफ कर लीजिए, फिर थोड़े से तेल में फ्राई करके रख दें एयर टाइट डब्बे में। तो जब भी तड़का लगाएं बस इसको डाल दीजिए तो हमारा काम बहुत ही आसान हो जाता है। टिप्स नंबर इलेवन, दाल और चावल को धोते वक्त उसका पानी एक बर्तन में रख लें और इस पानी को करी पत्ते के पौधे में डाल दें। इससे करी पत्ता का खुशबू बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। टिप्स नंबर twelve, chopping board को साफ़ करने के लिए चॉपिंग बोर्ड पर नींबू और बेकिंग सोडा का साफ़ करें ताकि उससे मौजूद सभी कीटाणु निकल जाए और उसमें जो दाग धब्बे हैं वो भी साफ़ हो जाते हैं। टिप्स नंबर थर्टीन, हाथों से केरोसिन की महक दूर करने के लिए उन्हें दही लगाकर रगड़ने के बाद पानी से धो लें। टिप्स नंबर फोर्टीन, दूध फटने के आभास हो रहा हो तो इसमें एक चम्मच पानी और आधा चम्मच खाने का सोडा मिला दें, इससे दूध नहीं फटेगा। टिप्स नंबर फिफ्टीन, टमाटर का सूप बनाते समय इसमें थोड़ा सा पुदीने का पाउडर डाल दें, इससे स्वाद और दुगना हो जाता है।
टिप्स नंबर सिक्सटीन, कुछ उबलने के लिए रख रहे हैं तो प्रेशर कुकर या पैन का ढक्कन बंद कर दें। इससे खाना जल्दी बन जाता है और गैस की भी बचत होती है। अगर चावल जल जाए तो उसके ऊपर वाइट ब्रेड की स्लाइस रख दें, इससे जलने की बदबू नहीं आएगी। ये tips number seventeen. Tips number eighteen है, चावलों को कीड़े से बचाने के लिए उसमें कुछ नीम के पत्ते डाल दें। ऐसा करने से चावल में कीड़े नहीं लगते हैं। तो टिप्स नंबर नाइनटीन है, किचन में रखे हुए डब्बे जब ज़्यादा चिपचिपे हो जाते हैं तो साफ़ करने में बहुत दिक्कत होता है। उसको आसानी से साफ़ करने के लिए आधा टीस्पून सोडा, विनेगर और सर्फ मिलाकर यूज करने से तुरंत डब्बे जो है वो चमक जाते हैं और हमारा काम बहुत ही आसान हो जाता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी, चीनी वाले चाय के बजाय अगर गुड़ वाले चाय पिएँ तो वो स्वाद और स्वास्थ्य दोनों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के ट्वेंटी amazing kitchen tips जो कि हमारे बहुत ही यूज आते हैं किचन में। तो आज आपको ये किचन टिप्स कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरे किचन टिप्स थोड़े से भी यूज़फुल लगे हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो या फिर टिप्स मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मेरे रेसिपी को, मेरे टिप्स को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें ताकि मुझे भी उनका सपोर्ट मिल सके और उन्हें भी ये टिप्स जान के किचन में बहुत ही आराम से जो काम है वो जल्दी हो जाए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नए रेसिपी या किसी नए टिप्स में किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, हैप्पी दिवाली, बाय बाय।